यह वीडियो वाकांदा के संकी पाइलट के दिमाग की उपज है, जिसका किसी भी यक्ति या घटना से कोई संबंध नहीं है, अगर किसी यक्ति या घटना से इसकी समानता पाई चाती है, तो इसे सयोग मात समझा जाए। अब तक आपने देखा कि किस तरह गली महुले की लड़ाई में रेफरी का काम करने वाला सीधा सा बच्चा संदीप महेश्वरी से मोटिवेट होकर रेलवे में पॉइंट्समेन बन जाता है। आपने ये भी देखा कि किस तरह ट्रेनिंग में IPL की चेर्स लीडर्स की बांती उसने जंडियां हिलाना सीखी और किस तरह उसकी पोस्टिंग गाला बक्रा नामक मेट्रो सिटी में हुई। अबे जल्दी बोल कल सुबे पनवेल निकलना है। इसके दो से चार साल बाद तुम्हारा पेट बाहर निकलने लग जाएगा तता बाल सफेद होने लग जाएंगे। तुम्हारी ग्रेट पे बढ़कर उननीस सो हो जाएगी और सैलरी अठाइस से चालीस हजार। और इसके दस से पंदरा साल के बाद भी तुम्हारी ग्रेट पे बढ़कर अठाइस सो हो जाएगी और सैलरी पचास से साथ हजार। लेकिन अगर तुम चतुर राम लिंगम स्वामी की बानती नोकरी के बाद भी पढ़ने का दम रखते हो तो नोकरी लगने के जश्ट दो दिन बाद ही तुम जनरल डिपार्टमेंटल कमपेटिटिव एक्जाम बोले तो जीडीसी का एक्जाम दे सकते हो। एक्जाम पास करने के बाद तुम 1900 ग्रेट पे वाला एलपी, 2800 ग्रेट पे वाला गाट, 3600 ग्रेट पे वाला टीटी और 4200 ग्रेट पे वाला स्टेशन मास्टर आसानी से बन सकते हो। इसके अलावा गर तुम्हारी सर्विस 3 से 5 साल हो चुकी है तो तुम लिमिटेट डिपार्टमेंटल कमपेटिटिव एक्जाम बोले तो LDC का एक्जाम देकर डारेक्ट ऑफिसर भी बन सकते हो। LDC एक्जाम की सबसे बड़ी खासेत ये होती है कि इसे रेलवे में पॉइंट्समेन और टीटी जैसे कुछ चुनिंदा लोग ही दे सकते हैं। एक बाबा अच्छा बनाता है ने रानिंगरूम में अच्छा बनता है तो हम जानना ये चा रहे थे कि मतलब ये खाने का जो है इतना चीप क्यालिटी रखने का रिजन क्या होगा। गाड को मास्टर के द्वारा एक लव लेटर दिया जाता है जिसमें साफ लिखा होता है कि लोंडो तुम्हें ट्रेन की स्पीड किस पॉइंट पर कम करनी है। रेल्वे की भाषा में इसे कॉशन ओडर कहते हैं और मास्टर का ये पेगाम लोको पाइलिट तक पहुचाने का काम जिस डाकी के द्वारा किया जाता है उसे पॉइंट्समें कहते हैं। किसी माल गाड़ी को इंजन से जोडने या डिजल लोको काट कर एसी लोको लगाने के पस्चात गाड़ और लोको पाइलिट के द्वारा दो किलोमेटर लंबी माल गाड़ी की परिक्रमा करके उसके वकल पूर्जे जैसे BP और FP के एंगल कोग CBC के pin PNG handle DV का isolating handle और brake cylinder की working condition को चेक करके एक सयुक्त report का निर्माण किया जाता है जिसे GDR कहते हैं चुकि railway में सफेधाती मेरा मतलब गार्ड विलूपती के कगार पर है और अधिकांस गाड़ियां बिना गार्ड के चलाई जा रही है तो लोको पालेट के साथ GDR बनाने का काम जिस राजपाल यादव के द्वारा किया जाता है उसे pointsman कहते हैं जब किसी engine का train या मालगाड़ी के साथ संभोग कराया जाता है ऐसे समय में CVC coupling को ठीक किया जाता है BP तता FP pipe को जोड़ा जाता है तता लोको पालेट के सामने जंडी लेकर कुछ गंदे-गंदे इशारे किये जाते हैं और railway में ऐसे गंदे-गंदे इशारे करने वाले निरलत जीव को point जब भी कोई train किसी station boundary से होकर गुजरती है तो station master और points में अपनी अपनी जंडिया लेकर उसे तारने लग जाते हैं मेरा मतलब जाती हुई train के hanging parts को बारिकी से observe करते हैं railway की भासा में इसे signal exchange करना कहते हैं signal exchange की दोरान ही मयूर शेल के नाम के points में ने महस 13 सेकेंड में पट्री पर गिरे बच्चे की जान बचाई थी वही कोली नमबर वन मुवी में इसी काम को करने के लिए वरुन धवन ने 13 मिनट लगा दिये थे जब किसी ट्रेन को इंजन से काट कर अलग किया जाता है तो बिना इंजन के ट्रेन को पूरा स्टेशन सुना सुना लगता है मास्टर को ये डर हमेशा से लगा रहता है कि इंजन के प्यार में पागल ट्रेन WDG4 को डूढने के लिए स्टेशन से अकेली रवाना ना हो जाए और इसलिए ऐसी अकेली पड़ी अबला ट्रेनों के हैंड ब्रेक को बनधवाया जाता है इनके चक्कों के नीचे आइरन स्केड लगवाई जाती है तथा इनके एकसल को चेंज से बनधवाया जाता है रेलवे की भासा में इसे लोड स्टेबल करना कहते हैं और अकेली पड़ी देवस्थेना को जंजीरों से बानने का काम जिस कटपा के द्वारा किया जाता है उसे पॉइंट्समेन कहते हैं जब कोई सिगनल रेड एस्पेक्ट में खराब हो जाता है तो पॉइंट के सेट और लोग होने की कोई गेरेंटी नहीं होती है इसलिए मास्टर के बार बार वोकी टोकी पर बुलाने पर भी लोको पाइलिट आगे बढ़ने से साफ मना कर देता है बुलाती है मगर जाने का नहीं ये ऐसे समय में पॉइंट्समेन अपनी जहंडी लेकर जाता है पॉइंट को मैन्वली सैट और लोग करता है और ट्रेन को सही सलामत स्टेशं तक लेकर आता है Railway की भाषा में इसे train को pilot कराना कहते है और pilot कराने का काम जिस नेग बंदे के द्वारा किया जाता है उसे एक pointsman कहते है अगर बात इस job की positive point की की जाये तो सबसे बड़ा positive point तो ये है कि एक सर्कारी नोकरी है अब की तारीफ जी कीजिए अरे भी करते क्या हो जी प्योण हो अब एक ठीयों से शादी करूंगी क्या मैं पापा चोटी बच्जी हो क्या सरकारे प्योण हो बबाद जी इतने दिन से कहा थे आप और भारतिय समाज में सरकारी नोकरी की इतनी इज़त है कि तुम्हारे ऐसे ऐसे और ऐसे होने के बावजूद भी तुम्हें ऐसी ऐसी और ऐसी मिल सकती है GDCE और LDCE एक्जाम के तुरू सरवादिक प्रमोशन के चांसेस पॉइंट्समें के ही होते हैं ग्रूब D एक्जाम से तुम्हारे साथ ही भरती हुए ट्रेक में जहां जंगलों में साप पकड़ रहे हैं ट्रेक माशिन असिस्टेंट बन जारे बन गए हैं लेकिन तुम्हें अपना स्टेशन छोड़कर कहीं बाहर जाकर ड्यूटी करने की कोई आउसकता नहीं है अगर बात इसके नेगेटिव पॉइंट की की जाए तो पॉइंट्समें स्टेशन मास्टर के अंडर में काम करने के कारण कई बाद स्टेशन मास्टर उसे रेल्वे सर्वेंट के स्थान पर अपना पर्शनल सर्वेंट समझने लग जाता है लेकिन जिस दिन पॉइंट्समेन के आपना सम्मान को ठेस पहुंसती है और हो विक्राल रूप धारण कर लेता है उस दिन सरकारी नोगरी लगने के बाद अकर तुम्हारा प्रमोशन यहां कचवे की स्पीड से होने वाला है मेरा मतलब बहुत स्लो होने वाला है तुम बैंग बैंग के रितिक रोशन बनकर रेलवे में आओगे और डैस डैस वाले चचा बनकर रेलवे से रिटायर हो जाओगे लेकि स्यार आज के लिए इतना ही वीडियो में कुछ भी पसंद आया हो तो लाग करो सब्सक्राब करो पूरा इंडिया फैलादो ज्यादर स्यार वाच करो पूरा स्यार करो क्या बोलते हैं मेरी पब्लिक अक्सेट्फूल कुछ कुछ